हेलो बच्चा पार्टी, क्या हाल चाल, कैसे हो आप सभी बच्चे? बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने प्यारे से चैनल Physicsman पर, और स्वागत है आपका हमारी इस सीरीज़ के अंदर जो कि एक तरीके से फिजिक्स की मैगी बनाओ सीरीज़ है। जैसे दो मिनट के अंदर मैगी बन के तैयार हो जाती है, वैसे ही अगले 20 मिनट के अंदर आपका पूरा का पूरा एक चैप्टर रेडी हो जाएगा। मैं अपनी स्टाइल के अंदर बिल्कुल शांत दिमाग से आप लोगों को 20 मिनट के अंदर पूरा का पूरा चैप्टर रिवाइज करवाऊंगा, ताकि जो NEET के एग्जाम को पास में आते हुए देखकर आपकी एंग्जाइटी बिल्ड हो रही है उसको कहीं ना कहीं दूर किया जा सके, राइट। तो अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आप ऑलरेडी चैनल से जुड़े हुए हो तो हमारी इस फैमिली को बढ़ाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में शेयर करना और बच्चों के साथ में, और लाइक करना मत भूलना इस वीडियो को। शुरुआत करते हैं हमारे इस वीडियो की, जिसमें हम लोग NUCLEI इस पर्टिकुलर चैप्टर को सिर्फ 20 मिनट के अंदर रिवाइज करने वाले हैं और याद करने वाले हैं, राइट। तो क्या-क्या ज़रूरी चीज़ें आप लोगों को पता होनी चाहिए इस चैप्टर के बारे में। तो शुरुआत होगी हमारी साइज ऑफ न्यूक्लियस से। न्यूक्लियस तो सबको पता ही है कि सर एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन्स चक्कर लगा रहे होते हैं न्यूक्लियस के चारों तरफ, और न्यूक्लियस के अंदर होते हैं प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स। न्यूक्लियस की जो साइज होती है वो अराउंड ten raise to power minus fourteen metre इस ऑर्डर की होती है, राइट। बहुत छोटी स्ट्रक्चर है, बहुत डेंस्ड स्ट्रक्चर है, राइट। तो सर हर न्यूक्लियस के अंदर अलग-अलग संख्या के अंदर प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स प्रेजेंट रहते हैं। तो सर न्यूक्लियस की जो साइज है वो भी तो चेंज होनी चाहिए भाई। सपोज करो कोई न्यूक्लियस ऐसा है जिसमें ज़्यादा न्यूट्रॉन्स है, ज़्यादा प्रोटॉन्स है, तो उसकी साइज बड़ी होनी चाहिए, यानी कि नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स के ऊपर डिपेंड करनी चाहिए न्यूक्लियस की साइज। क्या ऐसा होता है? तो हमने एक्सपेरिमेंटली वेरीफाई किया कि बिल्कुल ऐसा होता है। जो साइज ऑफ न्यूक्लियस होती है, मतलब अगर आप रेडियस की बात करो न्यूक्लियस की, तो वो जो रेडियस है वो एटॉमिक मास नंबर, मतलब total number of neutrons as well as protons, इस एटॉमिक मास नंबर की पावर वन थर्ड के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। यहाँ पर जो are not है एक यूनिवर्सल कांस्टेंट है, इसकी वैल्यू 1.2 फर्मी या 1.2 point two into ten raise to power minus fifteen metre होती है, और ए यहाँ पर एटॉमिक मास नंबर है, राइट। तो बड़े छोटे छोटे प्यारे प्यारे क्वेश्चन बन जाते हैं। जैसे आपसे कोई पूछे बताओ find the ratio of radii and ratio of densities for two nucleus, एक है आपका 27 एटॉमिक मास नंबर वाला और एक है 64। तो सर रेडियस का रेशियो तो बहुत आसान है कि R one divided by R two हमें निकालना है। तो जो पहला है उसका एटॉमिक मास नंबर 27 है, इसकी पावर वन थर्ड कर देंगे, और जो दूसरा है 64, इसकी पावर हम वन थर्ड कर देंगे। तो 27 की पावर वन थर्ड हो जाएगी 3 और 64 की पावर वन थर्ड हो जाएगी 4। तो ये हो जाएगा हमारा आंसर नंबर 1। अब सर डेंसिटी की बात करते हैं। <clears throat> तो अगर आप डेंसिटी के बारे में बात करोगे ना तो देखो नोटिस करना कि डेंसिटी का मतलब होता है मास, अब मास का मतलब हो गया कि हमारे पास में कितने न्यूट्रॉन्स और प्रोटॉन्स हैं, ई। हर न्यूट्रॉन और प्रोटॉन का मास कितना है, एम, डिवाइडेड बाय वॉल्यूम, तो 4 डिवाइडेड बाय 3 इंटू पाई इंटू आर, रेडियस का क्यूब। और रेडियस का क्यूब करोगे इसका मतलब आर नॉट का क्यूब हो जाएगा, और ए की पावर 1/3 का क्यूब करोगे तो सिंपली ए रह जाएगा, तो ए से ए कट जाएगा और बचेगा यहाँ पर सीधा सीधा thrice of mass of neutron और proton divided by 4 pi into R naught की पावर 3। तो आप देख रहे हो कि यार डेंसिटी तो एटॉमिक मास नंबर पर डिपेंड ही नहीं कर रही, इसका मतलब डेंसिटी इज ऑलवेज कांस्टेंट। तो यहाँ पर अगर कोई मान लो डेंसिटी का रेशियो पूछता तुमसे तो रेशियो कितना आ जाता, 1 रेशियो 1 आ जाता। ये आप बड़ी आसानी से यहाँ पर बता सकते हो। तो सर रेशियो आता डेंसिटीज का 1 रेशियो 1। तो ये छोटे मोटे सवाल आप लोगों से पूछे जा सकते हैं, बड़ी आसानी से कर दोगे, राइट। अगले टॉपिक पर चलते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, mass defect and binding energy. देखो अगर कोई आपसे पूछे कि भाई एक न्यूक्लियस आपके पास में है और उसमें Z नंबर ऑफ प्रोटॉन्स है और ए में से Z को माइनस कर दोगे तो इतने नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स है, तो बताओ इस न्यूक्लियस का मास कितना होगा। आप बोलोगे सर बहुत सिंपल है यार, ऐसे ऐसे नहीं करते होते, शर्ट को ऊपर चढ़ाते हो, सर मैं बताऊंगा आपको, ठीक है ना। तो आप आओगे और आप बोलोगे कि सर न्यूक्लियस का मास हो जाएगा Z नंबर ऑफ प्रोटॉन्स है, हर प्रोटॉन का मास एमपी, और A minus Z number of neutrons है, हर न्यूट्रॉन का मास एमएन। कितना सिंपल है, हमने न्यूक्लियस का मास निकाल लिया। तो ये मास आपने थ्योरेटिकली कैलकुलेट किया, इतना होना चाहिए। लेकिन जब आप एक्चुअल में स्पेक्ट्रोस्कोपी को यूज करते हो और मास कैलकुलेट, मास मेजर करते हो, तो जो आपका जो मेजर्ड मास होता है ना, वो आप देखते हो थोड़ा सा कम होता है आपके कैलकुलेटेड मास से। मतलब ये जो आपने कैलकुलेट किया है ना, ये एक्चुअल में जो न्यूक्लियस का मास है उसके कंपैरिजन में थोड़ा सा ज़्यादा है, एक्चुअल में जो न्यूक्लियस का मास है वो इसके कंपैरिजन में थोड़ा सा कम है। तो अब चक्कर पड़ गया, आप बोलोगे सर ये मास गया कहाँ? तो फिर आपने पूरा का पूरा न्यूक्लियस फॉर्मेशन समझा कि ऐसे तो प्रोटॉन्स एक दूसरे के पास आ नहीं सकते, उनको पक्का एक दूसरे के पास में लाने के लिए कोई बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और फंडामेंटल फोर्स चाहिए जो कि इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्शन का भी बाप हो, राइट। और वो फोर्स प्रेजेंट होता है न्यूक्लियस के ऑर्डर के अंदर, जिसको अपन स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स बोलते हैं। तो जैसे ही प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स पास आते हैं, बहुत पास आते हैं एक दूसरे के, तो स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स वर्क करता है, वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है। तो उनकी प्रेजेंस में ये जो स्टेबल स्ट्रक्चर बना न्यूक्लियस जिसको हम कहते हैं, ये स्टेबल स्ट्रक्चर बनने की प्रोसेस होती है जिसमें एनर्जी रिलीज होती है। अब आप बोलोगे सर एनर्जी रिलीज हुई तो आई कहाँ से? तो हर न्यूक्लियॉन मतलब हर प्रोटॉन और हर न्यूट्रॉन जो है वो अपने अपने एक फ्रेगमेंट ऑफ मास को according to Einstein's equation of mass equivalence energy एनर्जी में कन्वर्ट करता है और रिलीज करता है। तो that's how this energy is released and this energy is known as binding energy, right. तो आ, अगर आपसे कोई पूछा जाए मास डिफेक्ट किसे कहा जाता है, तो इसका और इसका जो डिफरेंस है वो कहलाता है मास डिफेक्ट। इतना मास इस फॉर्मेशन ऑफ न्यूक्लियस वाली प्रोसेस के अंदर एनर्जी में कन्वर्ट हो गया। तो मास डिफेक्ट हमने कैसे निकाला? थ्योरेटिकल में से मेजर्ड मास को माइनस कर दिया। और बाइंडिंग एनर्जी, इस मास से जो एनर्जी बनी वो कहलाती है बाइंडिंग एनर्जी। तो इस मास डिफेक्ट को आपने सी स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दिया, तो this is energy released when nucleus is formed. इसको आप उल्टा भी कह सकते हो कि अगर आपको कभी न्यूक्लियस को तोड़ना हो और हर न्यूक्लियॉन को अलग अलग करना हो, सेपरेट करना हो, तो आपको फिर इतनी अमाउंट ऑफ एनर्जी देनी पड़ेगी। बट आप सोचना भी मत, क्योंकि ये बहुत हायर ऑर्डर की एनर्जी होती है, मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऑर्डर की, राइट। लैला मजनू के बीच में जितना प्यार था ना, उससे हजार गुना ज़्यादा प्यार होता है प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स के बीच में, जो कि न्यूक्लियस के अंदर होते हैं, राइट। अच्छा, यहाँ से एक और तरीका आ गया मास को रिप्रेजेंट करने का। हम मास को एनर्जी इक्विवेलेंट फॉर्म में भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो वन यू जो होता है, यू एटॉमिक मास यूनिट कहलाता है, it is the smallest unit of mass. Carbon 12 atom होता है ना, उसके मास को भी अगर आप 12 से डिवाइड कर दोगे तो जो किलोग्राम के अंदर मास निकल के आएगा दैट इज कॉल्ड वन यू। तो one point six N into ten to power minus twenty seven इतने किलोग्राम को अप्रॉक्सीमेटली वन यू बोला जाता है, which is the mass of one proton और वन न्यूट्रॉन। तो उसको आप ऐसे भी लिख सकते हो 931.5 या अप्रॉक्सीमेटली 932 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट पर स्क्वायर। तो डायरेक्ट मास को आप एनर्जी में कन्वर्ट कर सकते हो इन मेगा इलेक्ट्रॉन। बहुत अच्छी बात है भाई, ये हमें पता होना चाहिए। अब सर ये सारी की सारी चीज़ें हमारे पास में आ चुकी हैं, हमने इसको अच्छे से समझ लिया, इनके ऊपर आपको न्यूमेरिकल्स पूछे जा सकते हैं। बाकी अब बात करें कि सर ये जो न्यूक्लियस है, ठीक है, तो इन न्यूक्लियस की जो बाइंडिंग एनर्जी है वो डायरेक्टली डिनोट करेगी कि कितना स्टेबल है न्यूक्लियस, राइट। तो अगर आप अलग अलग न्यूक्लियस के लिए, ठीक है ना, कि यहाँ पर आपने बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन को और यहाँ पर एटॉमिक मास को रखते हुए ग्राफ बनाया, जितने भी दुनिया के अंदर न्यूक्लियस पाए जाते हैं, तो ग्राफ कुछ ऐसा बनता है इस तरीके का, ऐसा ग्राफ बनता है, ठीक है। यानी कि आप देखोगे कि आपका जो एटॉमिक मास नंबर है 30 और यहाँ पर आपका एटॉमिक मास नंबर है 120, ठीक है। तो 30 से लेके 120 के बीच में ऑलमोस्ट जो बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन है वो कांस्टेंट है। इनफैक्ट अगर आप बिल्कुल हाईएस्ट पॉइंट की देखोगे तो ये आपका होता है फेरस 56 और इसकी बाइंडिंग एनर्जी लगभग होती है 8.75 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो ये हाईएस्ट स्टेबल न्यूक्लियस है।
ठीक है, तो जो छोटे न्यूक्लियस है इधर वाले ये भी अनस्टेबल है, और जो बड़े न्यूक्लियस है ये भी अनस्टेबल है। और दुनिया की हर चीज़ स्टेबिलिटी चाहती है, तुम भी तो चाहते हो, इसलिए तो NEET क्रैक करना चाह रहे हो, राइट, ताकि बढ़िया डॉक्टर वॉक्टर बन जाओ, मस्त पैसे वैसे कमाओ और मस्त जिंदगी जियो, राइट। तो ये जो छोटे न्यूक्लियस है ये भी इस रेंज में जाना चाहते हैं, और जो बड़े न्यूक्लियस है वो भी इस रेंज में आना चाहते हैं। तो इनके पास में दो तरीके हैं, जो छोटे छोटे न्यूक्लियस है वो एक दूसरे से फ्यूज हो जाएंगे और एक मिड रेंज का न्यूक्लियस बना लेंगे, that will be known as nuclear fusion. उसमें भी एनर्जी रिलीज होगी और ओवरऑल आपको स्टेबिलिटी मिलेगी। या फिर जो बड़े न्यूक्लियस है वो ब्रेक हो जाएंगे तो मिड रेंज वाले न्यूक्लियस के अंदर, राइट, इसमें भी आपको स्टेबिलिटी मिलेगी, मतलब एनर्जी रिलीज होगी, and this process will be known as nuclear fission. तो न्यूक्लियर फिजन का यूज होता है रिएक्टर के अंदर, ठीक है। रिएक्टर के अंदर आप न्यूक्लियर एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हो, और न्यूक्लियर फ्यूजन का यूज होता है, अगेन इसके ऊपर बेस्ड रिएक्टर बनाने की कोशिश करी जा रही है, बट जो स्टार्स हैं उनमें बेसिकली एनर्जी प्रोडक्शन जो होता है वो न्यूक्लियर फ्यूजन के ऊपर बेस्ड होता है, राइट। तो ये तो दो तरीके हो गए। एक तीसरा तरीका और है स्टेबिलिटी पाने का, वो है कि ये जो अनस्टेबल न्यूक्लियस है ये आइदर अल्फा पार्टिकल यानी कि हीलियम का न्यूक्लियस और बीटा पार्टिकल यानी कि इलेक्ट्रॉन और पॉजिट्रॉन, या फिर फोटॉन्स जिनको गामा रेज कहा जाता है, वो रिलीज करते हैं। और इस प्रोसेस के अंदर भी एनर्जी रिलीज होती है और ओवरऑल जो आपका सिस्टम है वो स्टेबिलिटी को एक्वायर करता है, स्टेबल न्यूक्लियस में कन्वर्ट हो जाता है। इसको बोला जाता है रेडियो एक्टिव डिके, ठीक है। इसको अपन अच्छे से समझेंगे, ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले अपन अल्फा डिके किस तरीके से है इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो ये आपका कहलाता है पेरेंट न्यूक्लियस, एटॉमिक नंबर Z है, एटॉमिक मास नंबर A है। जैसे इसमें से एक अल्फा पार्टिकल बाहर निकलेगा जो कि हीलियम का ही एक न्यूक्लियस है, हीलियम प्लस टू आयन है, तो सर हीलियम का मतलब दो प्रोटॉन और चार टोटल नंबर ऑफ न्यूक्लियंस हो गए। तो जो डॉटर न्यूक्लियस बनेगा, जो नया न्यूक्लियस बनेगा, उसका एटॉमिक नंबर तो Z माइनस टू रह जाएगा और उसका atomic mass number A minus four रह जाएगा। और इस प्रोसेस में आपको कुछ अमाउंट ऑफ एनर्जी भी रिलीज होते हुए नजर आएगी। सर अमाउंट ऑफ एनर्जी कितनी रिलीज होगी? तो आप क्या करो, सबसे पहले मास एनर्जी ऑफ एक्स निकाल लो कि पक्का सर इसका मास ज़्यादा रहा होगा तो इसकी मास इक्विवेलेंट एनर्जी भी ज़्यादा रही होगी, ठीक है। और फिर सर ये जो बने यहाँ पर इनका मास कम रहा होगा, तभी तो कुछ मास जो है वो एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगा। तो आप मास एनर्जी ऑफ एक्स निकाल लो और उसमें से mass energy of Y and mass energy of alpha particle को माइनस कर दो, तो आपको मास डिफेक्ट पता पड़ गया और उसको आप एनर्जी में कन्वर्ट कर लो। एनर्जी में जैसे ही कन्वर्ट करोगे तो आपको कितनी एनर्जी रिलीज होगी ये पता चल जाएगा।
अब ये जो एनर्जी है इसको अल्फा पार्टिकल को कितना हिस्सा मिलेगा, तो एनर्जी का जो रेशियो होता है कि सर अल्फा पार्टिकल को जो एनर्जी मिलती है और डॉटर न्यूक्लियस को जो एनर्जी मिलती है, ये क्योंकि मोमेंटम कंजर्व रहता है, तो अगर एनर्जी को मोमेंटम की टर्म्स में लिखोगे तो एनर्जी मास की इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है, उल्टा हो जाता है। तो mass of daughter nucleus divided by mass of alpha particle, daughter nucleus का atomic mass number A minus four है और अल्फा पार्टिकल का कितना है, फोर है। इस प्रोपोर्शन में ये आपस में एनर्जी को डिवाइड कर लेते हैं। जैसे अल्फा पार्टिकल को इतना प्रोपोर्शन मिलेगा ए माइनस फोर, टोटल कितना हो गया इन दोनों का, ए हो गया, टोटल एनर्जी कितनी है, क्यू। कोई पूछे डॉटर न्यूक्लियस को कितना मिलेगा, इतना, four divided by A multiplied by, तो ऐसे आपको एनर्जी की टर्म्स में भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। इनफैक्ट ध्यान रखना बेटा, वेलोसिटी ऑफ अल्फा पार्टिकल और वेलोसिटी ऑफ डॉटर न्यूक्लियस, ये भी रेशियो पक्का इसी की फॉर्मेट में आपको मिलने वाला है। बहुत इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट क्वेश्चन की टर्म्स में ही आप लोगों से पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ये तो हो गई अल्फा डीके की कहानी। अब अपन चलते हैं बीटा डीके की कहानी। तो बीटा डीके जो है ना वो दो अलग अलग तरीके से हो सकता है। एक होता है बीटा माइनस डीके, ये हायर प्रोबेबिलिटी वाली प्रोसेस है। इसमें क्या होता है, एक न्यूट्रॉन कन्वर्ट हो जाता है किसके अंदर, प्रोटॉन के अंदर, चुपके से। तो एक एक्स्ट्रा प्रोटॉन मिल गया, इसका मतलब आपका जो एटॉमिक नंबर है वो प्लस वन हो जाएगा। तो डॉटर न्यूक्लियस का एटॉमिक नंबर जेड था, जो पेरेंट न्यूक्लियस बना उसका एटॉमिक नंबर कितना हो गया, जेड प्लस वन हो गया। बट क्योंकि न्यूट्रॉन ही प्रोटॉन में कन्वर्ट हुआ है, एटॉमिक मास नंबर पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वो पहले भी ए था और बाद में भी कितना रहेगा, ए रहेगा। फिर एक इलेक्ट्रॉन रिलीज हुआ ताकि टोटल चार्ज कंजर्व रहे। भाई अगर मान लो न्यूट्रॉन कन्वर्ट हो रहा है किसके अंदर, प्रोटॉन के अंदर, तो टोटल चार्ज को कंजर्व रखना है ना, तो एक इलेक्ट्रॉन भी यहाँ से रिलीज होगा, यही आपका बीटा नेगेटिव पार्टिकल होता है, ठीक है। एक और पार्टिकल निकलता है जिसको कहा जाता है एंटी न्यूट्रिनो, ठीक है, और साथ ही साथ में एनर्जी तो निकलती है जिसकी वजह से बीटा पार्टिकल भागता हुआ नजर आता है, राइट। बीटा पॉजिटिव डीके में क्या होता है, उल्टा काम होता है, इसमें प्रोटॉन जो है वो कन्वर्ट हो जाता है न्यूट्रॉन के अंदर। अगर प्रोटॉन कन्वर्ट होगा किसके अंदर, न्यूट्रॉन के अंदर, तो चार्ज को कंजर्व बनाए रखने के लिए आपको एक और पार्टिकल रिलीज करना पड़ेगा जो कि पॉजिटिवली चार्ज इलेक्ट्रॉन, जिसको इलेक्ट्रॉन का जुड़वा भाई पॉजिट्रॉन भी कहा जाता है। मेले में बिछड़े थे, कुंभ के मेले में, आज तक नहीं मिल पाए, जब भी मिलते हैं जब खत्म कर देते हैं एक दूसरे को, ठीक है। तो आ, ये हो गया Z X A parent nucleus. आपकी बार क्योंकि प्रोटॉन खत्म हो गया, न्यूट्रॉन में कन्वर्ट हो गया, तो अब जेड माइनस वन रह जाएगा atomic number. Atomic mass number पर कोई फर्क नहीं पड़ता। एक पॉजिट्रॉन निकला यहाँ से, साथ ही साथ में निकलता है न्यूट्रिनो और कुछ एनर्जी, बहुत इंपॉर्टेंट।
अगर आप गामा डीके की बात करोगे तो गामा में किसी पर कोई फर्क नहीं पड़ता, जेड पर कोई फर्क नहीं पड़ता, इस पर कोई फर्क नहीं पड़ता, मतलब न्यूक्लियस वही रहता है आपका। तो सिर्फ फिर एनर्जी कहाँ से आई, फोटोन कहाँ से निकला? तो जैसे इलेक्ट्रॉन के एनर्जी लेवल होते हैं वैसे न्यूक्लियस की भी एनर्जी लेवल होते हैं। तो अनस्टेबल न्यूक्लियस में कई बार क्या होता है, वो हायर एनर्जी लेवल पर होता है, वहां से लोअर एनर्जी लेवल के ऊपर शिफ्ट करता है। स्टार लगा रखा है, इसका मतलब अनस्टेबल न्यूक्लियस है, हायर एनर्जी लेवल पर है, और ये लोअर एनर्जी लेवल के ऊपर आ गया। तो जो दोनों लेवल्स का डिफरेंस है वो मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट के अंदर होगा, और इतनी हायर एनर्जी का एक फोटोन आपको यहाँ से रिलीज होता हुआ नजर आएगा, will be called gamma ray. ठीक है, गामा रे <laughs> गामा रे, तो इस तरीके से आपको गामा रे यहाँ से बाहर निकलते हुए नजर आएगी। ठीक है, आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। लॉ ऑफ रेडियो एक्टिव डीके, भाई ये तो कौन सा डीके कैसे होता है वो पढ़ लिया, अब अपन स्टैटिस्टिक्स पढ़ते हैं। कि सर मान लो अपने पास में अभी एक सैंपल है जिसमें एक्टिव न्यूक्लियस कितने हैं, एन नॉट है। ठीक है, कुछ देर बाद में देखेंगे तो कुछ न्यूक्लियस तो कन्वर्ट हो जाएंगे, डिके हो चुके होंगे, राइट, उनसे अल्फा या बीटा निकल चुका होगा। तो सर जो एक्टिव न्यूक्लियस रह जाएंगे किसी पर्टिकुलर टाइम टी पर, वो हम कैसे निकालेंगे? तो ध्यान रखना बेटा, radioactive decay is completely spontaneous process, मतलब कब कौन सा न्यूक्लियस डिके होगा ये आप पता नहीं लगा सकते, बट कितने टाइम में कितने न्यूक्लियस डिके हो जाएंगे वो आप पता लगा सकते हो। यानी कि आप इस इक्वेशन के थ्रू ये पता लगा सकते हो कि कितने टाइम के बाद में कितने न्यूक्लियस आपके एक्टिव रह जाएंगे। तो ये उस टाइम पर एक्टिव न्यूक्लियस है, ये शुरुआत के एक्टिव न्यूक्लियस का नंबर है, e to the power minus lambda multiplied by T. Lambda यहाँ पर कहलाता है डिके कांस्टेंट या फिर डिसइंटीग्रेशन कांस्टेंट, टाइम इनवर्स इसकी यूनिट होती है, राइट। इसी फॉर्मूले को आप इस फॉर्मेट में भी यूज कर सकते हो, n upon N naught one by two की power T divided by T H, where T H is half life. Half life का मतलब है कि कितने टाइम में आपके न्यूक्लियस घटकर आधे रह जाते हैं। ठीक है, तो हर हाफ लाइफ में आपकी सैंपल साइज जो है वो आधी रह जाती है, और इस फॉर्मूले को आप ज़्यादा यूज़ करोगे न्यूमेरिकल्स के अंदर, राइट। आ, रही बात कि सर हाफ लाइफ जो है वो लैम्डा से कैसे रिलेटेड होता है, तो 0.693 डिवाइडेड बाय लैम्डा के इक्वल होता है। एक और चीज़ होती है जिसको अपन कहते हैं मीन लाइफ, तो मीन लाइफ जो होती है वो होती है वन अपॉन लैम्डा के इक्वल। ये चीज़ आप लोगों को ध्यान में रखना, ठीक है भाई। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हो गए और इनके ऊपर बेस्ड क्वेश्चंस आप लोगों से अक्सर पूछे जाते हैं, इस बार भी पूछा जा सकता है, अभी मैं आपको एग्जाम्पल भी करवाऊंगा, राइट। तो नटशेल के अंदर देखा जाए तो ये कुछ चीज़ें हैं जो कि हमें ध्यान में रखनी है। अब देखो क्वेश्चंस कैसे बन सकते हैं, जैसे आपसे कहा जा सकता है कि ये आपका एक न्यूक्लियस है, अब इससे एक अल्फा पार्टिकल निकल रहा है, एक बीटा नेगेटिव पार्टिकल निकल रहा है, एक गामा निकल रहा है और एक बीटा पॉजिटिव निकल रहा है। तो बताओ फाइनली जो न्यूक्लियस बनेगा उसका एटॉमिक नंबर और एटॉमिक मास नंबर कितना होगा। तो आपको क्या ध्यान रखना है, कि जब भी अल्फा निकलेगा तो एटॉमिक नंबर दो घट जाएगा, नब्बे रह जाएगा, और एटॉमिक मास नंबर चार घट जाएगा, दो सौ बत्तीस रह जाएगा। फिर बीटा नेगेटिव, तो बीटा नेगेटिव से क्या होता है, जेड बन जाता है जेड प्लस वन, तो नाइन्टी बन जाएगा नाइन्टी वन, और इस पर कोई फर्क नहीं पड़ता। अच्छा, गामा से तो किसी पर ही कोई फर्क नहीं पड़ता। और सर बीटा पॉजिटिव से क्या होता है, Z becomes Z minus one, तो ninety one will again become ninety, और ये इस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो टू थर्टी। ऐसे आप पता लगा सकते हो। एक तरीका और है, एक तरीका और है, आप डायरेक्ट क्या कर सकते हो, Z डैश निकाल सकते हो और ए डैश निकाल सकते हो। ए डैश शुरुआती atomic mass number minus four multiplied by number of alpha particles. तो हमने कितने अल्फा पार्टिकल्स निकाले यहाँ पर, एक, ठीक है, तो यहाँ पर हमने एक रख दिया। पहले ए कितना था, दो सौ छत्तीस, तो आपने सीधा सीधा दो सौ छत्तीस में से माइनस कर दिया चार मल्टीप्लाइड बाय एक को, आंसर आ जाएगा टू थर्टी टू। क्योंकि एटॉमिक मास नंबर पर तो सिर्फ और सिर्फ अल्फा का ही फर्क पड़ता है। जेड की अगर अपन बात करें तो Z dash will be Z minus twice of number of alpha particles plus number of beta negative particles minus number of beta positive particles. तो जैसे हमारा जेड कितना था, नाइन्टी टू था, minus two multiplied by alpha particle एक है, प्लस बीटा पार्टिकल भी यहाँ पर एक है, और बीटा पॉजिटिव जो है वो भी यहाँ पर एक है। इससे ये कट गया, नाइन्टी टू में से टू चले गए तो फाइनली कितना बच गया, नाइन्टी बच गया। डायरेक्ट आप ऐसे क्वेश्चंस सॉल्व कर सकते हो, राइट। तो ये तरीका होता है इनको निकालने का। तो जैसे मान लो अभी नाइन्टी टू एक्स टू थर्टी सिक्स था ना, अब दो अल्फा निकाल रहे हो, दो तीन बीटा नेगेटिव निकाल रहे हो और एक गामा निकाल रहे हो, तो बताओ फाइनली कितना हो गया एटॉमिक नंबर और atomic mass number. Direct formula लगा देना ए डैश और जी डैश, ठीक है। तो दो अल्फा पार्टिकल है तो यहाँ पर दो रख दिया, फोर इंटू टू करोगे एट, टू थर्टी सिक्स में से एट चले जाएंगे तो ट्वेंटी एट बच जाएगा। सिमिलरली आप जेड को यहाँ पर कैलकुलेट कर सकते हो। इतना आसान हो जाते हैं ये क्वेश्चन, ठीक है। तो इनको एक बार ज़रूर देख लेना। बाकी ये वाला क्वेश्चन भी देख लो। एक रेडियो एक्टिव सैंपल है, is reduced by seventy five percent in three hours, है ना। How much time will it take in reducing by eighty seven point five percent, ठीक है। तो रिड्यूस्ड बाय सेवेंटी फाइव परसेंट, तो देखो एन नॉट, जब भी परसेंटेज का खेल हो ना तो शुरुआत करो सौ से। एन नॉट कितना है, सौ है, ठीक है। हम इसको कितना रिड्यूस करना चाहते हैं, एटी सेवन पॉइंट फाइव, यानी कि बचा कितना, तो सौ में से एटी सेवन पॉइंट फाइव को माइनस कर दो सर, ट्वेल्व पॉइंट फाइव बचा, ठीक है। तो एन की जगह रख दिया हमने ट्वेल्व पॉइंट फाइव, एन नॉट की जगह रख दिया हमने हंड्रेड, वन बाई टू की पावर टी अपॉन जो भी हाफ लाइफ है, हाफ लाइफ यहाँ पर दे रखी है आपको वन पॉइंट फाइव आवर्स, ठीक।
अब चलो ठीक है सर, ये चीज़ आ गई। अच्छा ये यही सेम इक्वेशन हम लोग कैसे यूज़ कर, इससे डिवाइड करोगे तो वन बाई एट बचेगा, ठीक है, one by eight, one by two की power T upon half, one by eight को आप लिख सकते हो वन बाई टू की पावर थ्री, यहाँ पर वन बाई टू की पावर है, पावर्स अब कैलकुलेट करी जा सकती है, T upon one point five hours is equal to three, तो टी आ जाएगा आपका सेवन पॉइंट फाइव आवर्स। अब आप बोलोगे सर कि ये जो वन पॉइंट फाइव आवर्स आपने हाफ लाइफ ली है, ये तो कहीं दे ही नहीं रखी क्वेश्चन में, ये आपने कैसे वन पॉइंट फाइव आवर्स ले ली? तो ये हमने निकाला फर्स्ट इंफॉर्मेशन से। फर्स्ट इंफॉर्मेशन में आपने कितना रिड्यूस किया, सेवेंटी फाइव परसेंट, तो बचा कितना, ट्वेंटी फाइव। तो सेम फॉर्मूला लगाया, शुरुआत में हंड्रेड था, सेवेंटी फाइव रिड्यूस हो गया तो बचा कितना, ट्वेंटी फाइव। तो आपने क्या करा, एन की जगह रख दिया ट्वेंटी फाइव, एन नॉट की जगह रख दिया हंड्रेड, मतलब वन बाय फोर, मतलब वन बाय टू का स्क्वायर, और इधर टी, तीन घंटे के अंदर ये काम हुआ है, divided by T half. Powers को कंपेयर किया तो यहाँ से three hours divided by T half जो होगा वो टू हो गया, तो जो टी हाफ है वो आ गया आपका थ्री डिवाइडेड बाय टू, मतलब वन पॉइंट फाइव आवर्स। तो पहले आप करोगे, ये हो जाएगा आपका स्टेप नंबर वन, कि पहले फर्स्ट इंफॉर्मेशन से आप क्या निकालोगे, हाफ लाइफ, और ये हो जाएगा आपका स्टेप नंबर एक ही क्वेश्चन में सारी चीजें समा गई। इस क्वेश्चन को आप एक बार अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना अपने लेवल पर, आपको आसानी से ये फॉर्मूला अप्लाई करना आ जाएगा। ठीक है, सो दिस इज इट। बाकी थ्योरेटिकल लेवल पर न्यूक्लियर रिएक्टर और न्यूक्लियर फ्यूजन के बारे में आप पढ़ सकते हो कि स्टार के अंदर प्रोटॉन प्रोटॉन साइकिल कैसा होता है। बाकी इतना ज़्यादा सिग्निफिकेंट नहीं है, NEET के अंदर उसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चंस नहीं आते। क्वेश्चन आएगा तो सिर्फ और सिर्फ इस पोर्शन के ऊपर बेस्ड होगा, तो अब निश्चिंत हो जाओ। सबसे अच्छा फ़ायदा बीस मिनट रिवीजन सेशंस का ये है कि आप इनको मल्टीपल टाइम देख सकते हो, ताकि आप इन सारी की सारी चीज़ों को याद भी रख सकते हो। भाई एग्जाम टाइम में याद रहना ज़रूरी है ना। तो दिस इज़ इट। अगर सेशन अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। अपन नेक्स्ट सेशन के अंदर, तब तक के लिए tata bye bye, see you all in next class. जय हिंद।